गुंगरू गुरू की आवास सुना ही थे दिए चम चम कोई बोलेगा तुम मेरे पिछले जनम के प्रेम हो मैं तुम्हें लेने आई हूँ अच्छा एक चीज देखें भूत हमेशा महिलाएं बनती है पूरूस भूत बनता है जी उतक इसी जनम में भूत है उसको के आगले ज में आण से देखी आपके साथ होता होगा क्या को किसके पास है औरrange से हम पैदा ईसके बाद यह रहा इस पाइनल कोडो अगर बीज़ी है अगर कभी brain busy रहता है या कई दूसरे direction में रहता है तो अपने total body का control वो किसको दे देता है? spinal cord को दे देता है लेकिन main controlling का काम जब भी करता है तो वो brain करता है कभी-कभी हम किसी दूसरे के ख्याल में खोए रहते हैं या कभी tension में रहते हैं कुछ सोच रहे होते है तो brain पूरी तरह से उधर ही है brain ने अपना body का control की से hand over कर रखा है spinal cord को hand over करके रखती है जैसे DM साब नहीं रहते हैं तो ADM को hand over करके दे देते हैं तो जब कभी भी control से बाहर हो जाती है मतलब ये दिमाग का ही है दूसरी और BG हो जाता है तो हमारे body को control कौन करने रहता है spinal cord अब spinal cord को कुछ अच्छा experience नहीं है body को control कैसे करना है जैसे माली जी ये marker है ठीक है? यहाँ पर तो हमारे brain में है आपका seri bram जिसको पता है कि इस marker का weight बहुत कम है तो ये उतना ही सक्ती का आदेश देगा कि भाईया आराम से उठा लो समझ्या गया? लेकिन अगर बाल्टी से भारा पानी है मतलब किसी बाल्टी में पानी भारा हुआ तो हमारा आँख देखेगा तो seri bram बोल देगा रहे बकलो लो पूरा भार पानी है 31 जोड़ी नसे निकली रहती है दोनों साइट से नसे पतली-पतली निकली है जैसे ब्रेन बीजी हुआ उइ स्पाइनल कॉट को का सब लोग रेडी हो जाओ कुछ नहीं होना चाहिए एकदम एलाट मोड पर हमला हो सकता है पूरा अब ब्रेन किसी को सोच रहा है कितना सुन्दर थी ये थी अईसे करके सोच रहा है अब पूरे बोड़ी को कंट्रोल को रखा है आपका इस्पाइनल कॉट तब तक पीछे से आपका कोई मितर आगे काता है भो आप डर जाते हैं इसे क्यों डर जाते हैं रीजन समझ ये क्या है कि ब्रेन उस समय बीजी था सम्हालने की जिम्हेदारी स्पाइनल कॉट की थी और स्पाइनल कॉट ने अपने 31 जोडी नसो को अलाट मूट पर रखा था जैसे भो बोले न ये 31 जो का अलाट हो गया सा क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ तब तक जट सजट का लगता है तु रप ब्रेन अपने कंट्रोल में ले लेता रहे बकलोलवा क्या कर रहा है तब देखे दूर सुच रही तो हमरा दोस्ते है तो जब कभी वी आपके सामने से कोई आके करेगा तो आप नहीं डरेंगे क्योंकि आपका ब्रेन एकदम एड़ेस्ट कर रहा है तो बकलोलवा भोलेगा लेकिन जब कभी आपका ब्रेन दूसरे ओर होता है और आपकी बॉडी का कंट्रोल का टेक ओवर स्पाइनल कॉड ले रखा तो चोंग जाते है जानवरों के पास भी दिमाग होता है लेकिन उससरे अपडेटेड नहीं रहता है बहुत कैपिसिटी कम रहती है इसलिए जानवरों में भी देखिए अगर आपकी गाए अगर भाग गई है एक बार हमारे घर की गाए थी उसको डॉक्टर के पास ले गए थे लो आठ किलोमीटर दूर डॉक्टर था वहाँ पे वहाँ पे लेके गए थे लो उसको कुछ प्रॉब्लम हो गया था डॉक्टर सुई दिया ना गाए तुडा के भाग गई और उसको पाहिली बार गई थी वह है जानवरों के है इसके बाद और रास्ता याद रखी थी वापस आ गई थी जानवरों यारा्सता याद रखने की चहमता बहुत जवर्जस्तत हती इसलिए दिखिये गाए छारों में खास करे पटना दिल्ली वगरा मैं तो लोग गाय को पालते हैं, और इतना तकलीफ लगती है कि उसे साड़क पर छोड़ देते हैं, वेचरी प्लास्टिक खाके मर जाती है, लेकिन इतनी वाफादार होती है कि दिन में घूम फिर के आती है, असाम को अपने मालिक के पास आती है, और वेचरा दू लेता है, वही जानवरों के पास भी सेरी ब्रहम होता है, सब कुछ होता है, जानवरों के पास भी पटाका फोड़ियेगा, तो भी चौक जाती है, भाइसूस तो तुरा जाती है, तो सब होता है, लेकिन उनकी कैपसिटी इतना कम रहती है कि वह जादे देर तक याद नहीं रख पाती है, लेकिन कुछ जानवरों की capacity बड़ी रहती है, तो वो पालतू कहलाते हैं, और अच्छा जैसे कुट्टा का capacity अच्छा कासा होता है, चिंपांजी का मानों से मिलता जुलता रहता है, बंदर का, आपका भी जाएगा ना, हम आपको बताते हैं, बिहार में राजगीर, जहां महा जो कोई पीट रहा है, हाथ काट रहा है, तो यह बाहर से ना काट रहा है, हाथ काट रहा है, तो दर्द करेगा, कौन बताएगा, बाहरी चोट को थैलेमस बताता है, थैलेमस, कौन बताता है, थैलेमस, और अंदर से दरत कर रहा है, तो हाइपो थैलेमस, जैसे अंदर से प पेटवा के पास से जानकारी आई खोपड़िया को दिया कौन, तो पेटवा के पास से जानकारी दिया गया इस्पाइनल कॉड को, इस्पाइनल कॉड ने कुछ भी नहीं किया, यहां से यह सारा सिगनल किसको पास भेज दिया, ब्रेन के पास भेज दिया, और ब्रेन डिसाइ वे में एको सुई लगा देता है देखेए ये स्पाइनल कॉट है ना एको यहीं पर गर्दन के पास प्रिश्ट वी लगा देगा अज जई से लगाएगा तो यहाँ इस पाइनल कॉड़ और ब्रेन का कनेक्शन तोड़ देगा वूँ यह समय के लिए हमेसा के लिए पार्मान तूर देता है उसका, यहां से connection कुछ देर के लिए fault कर देता है, यह वो injection मारेगा connection खतम, अब आप इधर cut put कुचू कर दिए उसको कोई असर नहीं करने हो ला है, तो आजकल जो operation किये जाते हैं, वो spinal cord में injection देकर कर दिया जाता है, जिससे कि आपके brain तक यहां से जानकारी नह तो कोई महिला अगर वती है, तो होस में रहती है, बती आते होती आती ही रहती है, यहां से काट दिया है, उसके चीर के सामने बच्चा निकल के देखा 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 लेगा जो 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 रोएगा वहाँ पर, सहीं हो गई, फिर 6-7 घंटे बाद यह सहीं हो जाता है, आज से 12 13 साल पहले, तो होस्टल के सारे लड़के छुटी में चले गए थी, यही दुरगा पूजा का समय था, सारे लड़के चले गए, और हम दुरगा पूजा में गए नहीं, और पूरे होस्टल के कैमपस में, अवाई सरकारी होस्टल बहुत बड़ा होता है, अकेले हम ही थे, और रात में अचानक दर्वाजा कोई ऐसे चूँ चूँ आवाज आने लगा तो जब आप डर जाते हैं तो उसी को कहते हैं यानि अनुकम्पिया और इस डर के बदोलत आपके बड़ी में कुछ गड़बड होने लगता है आपकी आखे बड़ी हो जाती है आपकी आखे बड़ी हो जाती है आखे बड़ी हो जाती है सांस तेजी से चलने लगता है चाया है, एच्ट मेरे पिछले जनम प्रेम औल हो। अच्छा एक चीज़ देखें, भूत हमेसा महिलाएं बनती है, पूरूस भूत बनता है जी, उसी जनब में भूत है, उसको के आगले जनब में भूत थोड़े बनाएं, समझी है, अच्छी डर लगने लगेगा, तो ऐसी घटनाओ को sympathetic करते हैं, हमको मेन कारण क्या था है, तो से निकलने वाली, एक तीसना से कर रही है, किसी को नहीं पता, सब आपने में गढ़बढ हो जाती है, इतना भयानक दर जाएंगे, ब्रेन, सेरीबरम, सेरीबरम, मेडूला, अबलंगाटा, ये जितनी स्पाइनल कोड़े, सब पगला जाएंगे, तो ऐसी घटनाओ को autonomous, automatic हो तब आपका मन इदम हरिहरा आजाएगा, हमरी वली आई है मिलने के लिए, तब जब आप रिलेक्स हो जाते हैं, तो उसे कहते हैं, पारा सिंपेथेटिक, यानि पारा अनुकम्पी है, अब जो जो घटनाए होई थी सब नॉर्मल हो जाएगा, और खिया जो नचकरा गिया नॉर्मल हो जाएगा, जो मुहा सुख गया था, अब मुस्कुराने लगेंगे, अब बैठो बैठो बैठो, होस्टल में कोई नहीं है, बैठो बैठो बैठो, तो दोस्तो फाइनली हम लोगों ने साथ में देखा खान सर का वीडियो, जो कि बहुत जबरदास्त भाई हो जता है, पसीना छूटने लगता है, हम लोगों को अचानक डर कैसे लगता है, खान सर ने पूरा डिटेलन बताया, खान सर को बहुत बहुत धन्यबाद, सर इतना अच्छा हम को बताए, हम लोगों को इतना अच्छा बद्जन करियां देते हैं, और दोस्तो इस वीडियो में जहिंद